की बात है, एक पाकिस्तानी यात्री घूमते घूमते वृंदावन धाम पहुंच गया और वहां पर उस समय भगवान के अनन्य भक्त श्री हरिदास जी विराजमान थे। उसने अपने मन में सोचा कि इनका इतना बड़ा नाम है, पहुँचे हुए महात्मा हैं, कम से कम इनका दर्शन करूं। यह विचार करके वह श्री हरिदास जी के पास गया और उनके चरणों में प्रणाम करके बोला कि महाराज जी, हम आपके लिए एक बढ़िया सेंट लेकर आए हैं जिसे आप भगवान पर चढ़ा देंगे तो पूरा मंदिर महक जाएगा और उसकी महक इतनी सुंदर होगी कि सभी भाव विभोर हो जाएंगे। पर श्री हरिदास जी महाराज तो एक विरागी संत थे, बैरागी थे। उन्होंने उसकी बात का अनुसुना करते हुए इत्र की शीशी वहीं पर रख दी और भगवान के ध्यान में लग गए। अब ध्यान में वो भगवान के लीला का अनुसरण कर रहे थे। ध्यान में देख रहे थे कि भगवान श्री कृष्ण राधा जी के ऊपर रंग डाल रहे हैं, होली खेल रहे हैं। और तब राधा जी को देखते हैं कि उनके पास कोई रंग नहीं रह गया था और राधा जी असमंजस में थी। अब ये भावों की बातें हैं, उनके अंदर ही अंदर चल रही हैं, इन्हें संसारी आदमी कैसे देख देख सकता है। उन्होंने इत्र की शीशी उठाई और वहीं पर से गिरा दिया। वह पाकिस्तानी वहीं बैठा हुआ था और मन ही मन सोचने लगा कि मैंने तो इनको भगवान पर चढ़ाने के लिए इत्र दिया था, पर इस बेवकूफ़ महात्मा ने इसे ज़मीन पर गिरा दिया। पर भाव जगत की बात कौन जाने। श्री हरिदास जी ने तो वह सेंट श्री राधा जी को सौंपा था, उनके हाथों में दिया था। और जब श्री हरिदास जी की आंखें खुली तो उस पाकिस्तानी ने अपनी जिज्ञासा प्रकट की कि महात्मा जी, मैंने आपको तो इत्र की शीशी भगवान पर चढ़ाने के लिए दिया था, पर आप तो आपने तो ज़मीन पर गिरा दिया। हरिदास जी कुछ भी नहीं बोले और उससे केवल इतना ही कहा कि तुम आए हो तो कम से कम बांके बिहारी का दर्शन करके तो जाना। और वह उनकी बात मान ली और मन ही मन सोचा आया हूँ तो कम से कम दर्शन तो करता चलूँ। और जब मंदिर के अंदर गया तो वह भाव विभोर हो गया, आश्चर्यचकित हो गया। जो इत्र उसने महात्मा को दिया था और उन्होंने जमीन पर गिरा दिया था, उसी इत्र की खुशबू पूरे मंदिर में फैली हुई थी। पूरा मंदिर महक रहा था। और देखा तो इत्र की शीशी भी भगवान के चरणों में पड़ी थी। वह बड़ा नतमस्तक हुआ और आश्चर्य में पड़ गया कि भगवान ऐसे भी स्वीकार करते हैं। और तब वह महात्मा जी को पुनः आया, प्रणाम किया और अपने घर को वापस गया। मित्रों, कहते हैं भगवान भाव के भूखे होते हैं। जिनका भगवान से डायरेक्ट कांटेक्ट होता है उनकी दी हुई कैसी भी चीज़ वो ग्रहण कर लेते हैं, क्योंकि भगवान ने गीता में कहा है, पत्रम पुष्पम फलम तोयम यो मे भक्त्या प्रेक्षति तदहम भक्ति फेरत मस्मनामी प्रयतात्मनः। जो कोई प्रेम पूर्वक मुझे पत्र पुष्प आदि जो भी समर्पित करता है उसे मैं स्वीकार करता हूँ। यहाँ तो बात भगवान के अनन्य भक्त श्री हरिदास जी की थी, तो भगवान क्यों न ग्रहण करते। मित्रों, ये भगवान की बहुत सी चमत्कारी घटनाओं में से एक है। कोई भगवान की भक्ति करके तो देखे। आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और जो भी वीडियो में कमियां हो उन्हें बताइएगा। हम अगले वीडियो में आपका नाम बताएंगे और आप जो हमें सजेशन दिए हैं वो भी बताएंगे। जय श्री कृष्ण, राधे राधे।